Hi my lovely Aquarius, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel Sai tarot 777। मैं टेरोट रीडर पूनम वर्मा लौट आई हूं आपके साथ दिसंबर माह की रीडिंग को लेकर के। दिसंबर माह के महीने में कैसी क्या आपकी एनर्जी रहेगी, यहाँ हम सब कुछ जानेंगे। मैंने इस रीडिंग को दो पार्ट्स में बांटा हुआ है। पहला पार्ट आपका जनरल प्रेडिक्शन का है और दूसरा पार्ट आपका लव एनर्जीज का है। दोनों पार्ट की एनर्जी की जो टाइम स्टैम्प है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप चाहें तो टाइम स्टैम्प पर फॉरवर्ड करके देख सकते हैं। मैं रिकमेंड करूंगी कि आप पूरी वीडियो देखें, क्योंकि कभी-कभी जर्नल में लव मैसेजेस आ, आ जाते हैं और लव में जर्नल मैसेज भी आ जाते हैं, तो मैं रिकमेंड करूंगी पूरी वीडियो देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आपके जर्नल मैसेजेस से। क्या है एक्वेरियस के लिए जर्नल में दिसंबर के महीने में? मेरे divine angels spirits guide me, मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स जो भी एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि के हैं, उनकी लाइफ में क्या होने वाला है दिसंबर के महीने में। डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिए, डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिए, डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिए एक्वेरियस के लिए, एक्वेरियस के लिए डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिए। तो आपका फर्स्ट कार्ड है यहाँ पे फ्रेंडलीनेस, वाओ। सेकंड कार्ड है आपके लिए यहाँ पे रिबेल, वाओ। थर्ड कार्ड आपके लिए है यहाँ पे nothingness, wow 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 wow. Bottom में कार्ड, <laughs> अरे wow, celebration, wow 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 wow. आपकी तो रीडिंग ही वाओ में ही जा रही है। चलिए थोड़े टेरो कार्ड्स देख लेते हैं और फिर देखते हैं कि क्या है और क्या स्टोरी आपकी निकल के आई है। सस्पेंस को हम खोलेंगे। मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स जो भी कुंभ राशि के हैं, उनके दिसंबर के महीने में कैसी क्या एनर्जी रहेगी, डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिएगा, डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिएगा। तो फर्स्ट कार्ड है आपका द लवर्स, फ्रेंडलीनेस के नीचे द लवर्स। ओ माय गॉड, क्या कर रहे हो एक्वेरियस, कमेंट में बताना। फोर ऑफ वैंड्स, इसीलिए मैं कहती हूँ जब भी आप रीडिंग देखो तो जर्नल भी देख लो, कहीं लव मैसेज जर्नल में ही ना हो। And eight of sword, nothingness के नीचे एट ऑफ सोर्ड, अंधेरा और नीचे अंधेरा, बॉटम में कार्ड टेन ऑफ कप का। तो यस, मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आ, कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में बहुत सारा जॉयनेस आ रहा है, बहुत सारी फ्रीडम आ रही है और बहुत सारी अबंडेंट एनर्जी आ रही है, हार्मनी आ रही है, जहां आप अपनी लाइफ को बैलेंस करोगे। आप चाहते हो बहुत समय से कि आप आपका लाइफ में सब कुछ वो सब मिले जो आप डिजायर्स रख रहे हो। खुशियाँ दस्तक देना चाहती हैं आपकी लाइफ में और कहीं ना कहीं इसकी जो कहते हैं ना, हर व्यक्ति को एक इंतजार रहता है कि मेरी लाइफ में खुशियाँ आए, मेरी लाइफ में खुशियाँ आए, कैसे भी आए, कुछ भी करूँ पर मेरी लाइफ में खुशियाँ आए और मेरा फ्यूचर ब्राइट हो, ठीक है। और जैसा सोच रहे थे, जैसा कर रहे थे, मुझे दिखाई रहा है बहुत ज़्यादा लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज किया है, क्योंकि यह फ्रेंडलीनेस का कार्ड है, द लवर्स का कार्ड है, तो मुझे मुझे दिख रहा है कि आपने बहुत ज़्यादा लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर काम किया है और जिसकी वजह से आप ये चीज़ को मैनिफेस्ट कर पाए हो, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही गुड वाइब्स आ रही हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज किया है तो कहीं ना कहीं आपने अपने जो मिथक थे, बहुत सारे जो मिथक थे, उन मिथक को तोड़ा है, अपने मिथकों को तोड़ा है। जो बिलीफ सिस्टम आपको बचपन से सिखाए गए थे उनसे आपने उन्हें तोड़ने की हिम्मत करी है विद द रेबल। और इसी वजह से कहीं ना कहीं आप अपनी सेल्फ सेल्फ हायर सेल्फ के साथ में, अपने क्राउन के साथ में, अपने सेवन चक्रा के साथ में कनेक्ट हो पाए हो। आपने अपने सेवन चक्रा के जो भी ब्लॉकेज थे उनको ख़त्म किया, जो भी डार्कनेस थी ख़त्म किया। कहीं ना कहीं आपने बहुत सारा मेडिटेशन किया है और नहीं किया है तो अभी करना शुरू कर दो मेरी जान, अभी करना शुरू कर दो। दिसंबर के महीने में मुझे दिखाई दे रहा है कि आपका आपके पर्सन के साथ रीयूनियन है। अगर आप किसी की घर वापसी चाह रहे थे तो घर वापसी उसकी दिख रही है। अगर आपका पर्सन थर्ड पार्टी के साथ में गया है तो वो पर्सन वापस आएगा और ना सिर्फ वापस आएगा, माफ़ी भी मांगेगा, अपनी गलती का गिल्ट लेकर के आएगा। उसको गिल्ट मिलेगा है, उसको गिल्ट हो गया है कि उसने आपके साथ गलत किया और इसलिए वो आपके पास आएगा, डेफिनेटली वापस आएगा ही आएगा, ये गारंटी है मेरी, ठीक है। बस आपको एनर्जी को क्लेम करना है, एंजल्स को यहाँ पे थैंक यू करना है, क्योंकि एंजल्स ही है वो, वो भगवान है, वो ईश्वर है जो आपकी इस तपस्या को देख रहे थे। उन्होंने आपकी तकलीफ को समझा है। आपके और आपके पर्सन के बीच में जो भी दूरियां जिसने भी बनाई, उसको निकाल फेंकने में जिसने मदद की है वो है आपके ईश्वर, और ईश्वर प्रसन्न हुए हैं आपकी तपस्या से, ठीक है। मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि बहुत सारा आपने आ, हो सकता है कि जो भी यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं तो उनके लिए थोड़ा सा मैं कहूँगी अभी और थोड़ा सा वर्क करना बाकी है, ठीक है। अभी थोड़ा सा और वर्क कर, आप बहुत मंजिल के करीब आ गए हो दिसंबर के महीने में, ठीक है। दिसंबर के महीने में बहुत करीब अपने हो, बस थोड़ा सा और मेहनत दिखाने की जरूरत है और बस आप अपने गोल के पास हो। टॉर्च है आपके हाथ में, टॉर्च, सब कुछ क्रिएट कर सकते हो। मुझे यहाँ पे जो भी यहाँ पे जॉब के लिए पढ़ाई कर चुके हैं, जॉब की वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए दिसंबर के महीने में जॉब की वैकेंसी है रही है। या फिर अगर आपने जॉब के लिए कोई एग्जाम देने की तैयारी करें तो वहाँ पे आपकी जो एग्जाम है ना वो उसमें मार्किंग आपकी अप रहने वाली है, ठीक है। मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है अब आपको दिसंबर के महीने में खाली स्लेट मिल रही है जिसमें आप अपनी किस्मत को स्वर्ण अक्षर से खुद से लिखेंगे, ठीक है। खुद से स्वर्ण अक्षर से यहाँ पे अपनी मेहनत की जो किस्मत है ना वो लिखते दिख रहे हैं। सूर्य का आगाज हो रहा है एक, ठीक है। और ये स्पिरिचुअल थोड़ा सा और होने की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा और स्पिरिचुअल हो जाइए, थोड़ा सा फॉरगिव की एनर्जी में आ जाइए। जिसने गलत किया है उसको गलत पर छोड़ दीजिए, अपने अंदर कोई गिल्ट मत पालिए, आप उसको लेट गो कर दो, आप उस चीज़ से निकल आओ, उससे बाहर निकल आओ, उस टाइम फेज से निकल आओ, उसके लिए नहीं, सिर्फ अपने लिए। जो लोग प्रॉपर्टी के लिए प्लानिंग कर रहे थे दिसंबर के महीने में उनके लिए प्रॉपर्टी बनते दिख रही है और डेफिनेटली वो ऐसी कोई प्रॉपर्टी खरीदने वाले हैं जहां वो उनके लिए लकी चार्म साबित होगी। कुछ लोगों का यहाँ पे प्रेगनेंसी है, कुछ लोगों का यहाँ पे कोई बड़ा सेलिब्रेशन है जिस सेलिब्रेशन में आ, उनकी पूरी फैमिली बहुत खुश रहने वाली है, सब पूरी फैमिली गेट टुगेदर होगी। जो लोग बहुत समय से नहीं मिले हैं आपस में वो लोग भी यहाँ पे मिलते हुए दिख रहे हैं आपस में। कनेक्शन उनका स्ट्रांग बन रहा है अब उनके समाज में, है ना। और यस, बहुत ज़्यादा फैमिली प्लानिंग की एनर्जी दिख रही है, तो कहीं ना कहीं अगर प्लानिंग में हो तो यहाँ पे प्लानिंग आपकी सक्सेसफुल होते हुए दिखाई दे रही है। साथ में इलेवन इलेवन नंबर एंजल्स भी हो दिख रहे हैं मुझे, तो मे भी आपको एंजल नंबर इलेवन इलेवन बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा या फिर डबल एट ट्रिपल एट बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा। अगर दिख रहा है तो ये साइन कर रहा है कि अभी आपको मेहनत थोड़ी और करनी बाकी है, आप मंजिल के बहुत करीब हो। ठीक है, अब हम आपके देख लेते हैं कुछ यूनिकॉर्न मैसेज। यूनिकॉर्न आपको क्या ब्लेस करना चाहती हैं, यूनिकॉर्न आपको क्या ब्लेस करना चाहती है दिसंबर के महीने में। डिवाइन एंजल मैसेज प्लीज गाइड कीजिएगा कुंभ राशि के लिए दिसंबर के महीने में मेरे व्यूअर सब्सक्राइबर को आप क्या गाइड करना चाहते हो या क्या ब्लेस करना चाहते हो, क्या ब्लेस करना चाहते हो। पर्सपेक्टिव अपना चेंज करना है, ये जंजीर में बंधे रहना है, किसी जंजीर को तोड़ के बाहर निकलना है, उसी बिलीफ सिस्टम में रहना है जो बचपन से सिखाया गया है या उससे बाहर निकलना है। ये अपना पर्सपेक्टिव को चेंज करने की बात कर रहे हैं angels. Queen, queen of the unicorn आपके लिए आई हैं, तो you are blessed with love, compassion and wisdom. आपके ऊपर विजडम, करुणा और प्यार, प्रेम की बारिश होगी। थोड़ा सा विश्वास बना के रखे, थोड़ा सा विश्वास बना के रखे, आपके ऊपर सब हर ईश्वर की मेहरबानी है, ईश्वर आपके साथ है। तो यस, दिसंबर महीने की ये है आपकी जनरल रीडिंग। अब आपकी देखेंगे हम लव एनर्जीज। हाय कुंभ राशि, तो चलिए जानते हैं कि आपकी क्या रहेगी आपकी लव एनर्जीज। जनरल एनर्जी में आपके लिए बहुत सारे लव मैसेज थे, अगर आप चाहें तो जनरल मैसेज जरूर देखिएगा जाकर, क्योंकि वहां पे आपके लिए बहुत स्ट्रांग मैसेज आए हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या है आपके लिए, आपके लिए यहाँ पे लव एनर्जीज। मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स जो भी कुंभ राशि के हैं उनके लिए डिवाइन एंजल्स गाइड कीजिए दिसंबर के महीने में कैसी क्या रहेगी उनके पर्सन के साथ में उनकी लव एनर्जीज, क्या है उनकी love energies, divine angels guide कीजिए। बाय द वे, आपके पर्सन आप रिलेशनशिप में हो या फिर सिंगल हो, फिर भी आप ये रीडिंग देख सकते हो।
Seven of sword, the lovers, wow, आपका जर्नल में भी द लवर्स का कार्ड आया था। फाइव ऑफ सोर्ड, ओके, अब मुझे जर्नल की बात समझ में आ रही है। जर्नल में थर्ड पार्टी का इशू जो मैंने बोला था ना, वो स्ट्रांगली आपके में थी, स्ट्रांगली आपके में थी। आपने चीटिंग झेली है, आपने चीटिंग झेली और बहुत बुरी गंदी तरीके से चीटिंग झेली है। मतलब इज्जत को तार तार करने वाला, ब्लेम करने वाला, गलती खुद किए हैं और ब्लेम उसी आपके ऊपर ही डाल करके गए हैं, ठीक है, ऐसी एनर्जी है। द अननोन कार्ड, कुछ चीज़ें हैं जो मिस्ट्री में हैं। ओके, चलिए कुछ और टेरो कार्ड्स ले लेते हैं, फिर आपके लिए हम रीडिंग करते हैं। बाय द वे आपके साथ बहुत गलत हुआ है, बहुत कुछ गलत हुआ है, लेकिन लवर्स का कार्ड आया हुआ है। एंजल्स आपके साथ है, यूनिवर्स आपके साथ है, भगवान आपके साथ है, आपका साथ, आपको आपके सत्कर्मों का फल मिलेगा। मैंने वहां पे भी आपको गाइड किया है, आप प्लीज जरूर देखिएगा जनरल मैसेज में। मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स जो भी कुंभ राशि के हैं, प्लीज उनके लिए गाइड कीजिएगा, उनके लिए गाइड कीजिएगा। तो फर्स्ट कार्ड है आपके लिए two of pentacles, second card है आपके लिए यहाँ पे magician, okay, and third card है आपके लिए five of sword, five of sword के नीचे five of sword card and knight of sword. Okay, clearly दिखाई दे रहा है, बॉटम में कार्ड है आपका द टेम्परेंस का कार्ड। ओके, तो जहाँ पे चीटिंग हुई थी, जहाँ पे लड़ाई झगड़े हुए थे, डिस्प्यूट हुए थे, चैलेंजेस आए थे, बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में ऑब्स्टिकल आए थे, कहीं ना कहीं मुझे वहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी यानी हीलिंग की एनर्जी लगते हुए दिखाई दे रही है। लेकिन अभी भी बहुत सी सारी चीज़ें अननोन हैं, अभी भी मिस्ट्री में हैं, तो बहुत सी चीज़ें अनफोल्ड होने में अभी बाकी हैं, अभी बहुत सी सारी चीज़ें अनफोल्ड होने में बाकी हैं। और जब तक ये अनफोल्ड नहीं हो जाती हैं तब तक कि अपना ट्रस्ट जो है ना थोड़ा सा ना बचा के रखिएगा, बहुत जल्दी किसी चीज़ पर ट्रस्ट मत कर लीजिएगा, ठीक है। दोबारा से चीज़ों को रिवाइव करने में टाइम लगता है और बहुत समय से पहले चीज़ें रिवाइव हो रही हैं, तो उसके लिए थोड़ा सा ना अवेयर रहिए, ठीक है। ये ऐसी कुछ एनर्जी आ रही है। दूसरा यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है आपके पर्सन ने आपको यहाँ पे एक ऑप्शन की तरह ट्रीट किया है, ठीक है, ऑप्शन की तरह ट्रीट किया और कहीं ना कहीं आपको झूठ बोलते रहे, मतलब आपके साथ में भी रिलेशनशिप में रहे और उसके साथ में भी रहे और झूठ बोलते रहे कि मैं तो ऐसा हूँ, मैं तो वैसा हूँ, ऐसा कुछ नहीं हमारे बीच में है, ये है वो है, दुनिया भर की कहानी पढ़ाते रहें। लेकिन कहीं ना कहीं अब आपको उनकी जानकारी हो चुकी थी, तो आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं। अब लड़ाई झगड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं फिर ब्रेकअप भी हुआ होगा, ठीक है, ब्रेकअप हुआ होगा या ऑन ऑफ रिलेशनशिप की सिचुएशन आई होगी, ठीक है। तो दिसंबर के महीने में मुझे यहाँ पे ऑन सिचुएशन दिखाई दे रही है, ये रियूनियन होते हुए दिखाई दे रहा है। आपका पर्सन को गिल्ट होगा, उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा और ये वापस आएंगे with the magician card and the lovers. ये वापस आएंगे, आपसे माफ़ी मांगेंगे और पैर पकड़, वो कहते हैं ना, कान पकड़ के, कान पकड़ के, नाक रगड़ के आपसे माफ़ी मांगे। अग्नि परीक्षा अगर आपको होगे कि मुझे अग्नि परीक्षा दो, तो ये अग्नि परीक्षा भी देने को तैयार होंगे, मतलब आपकी हर बात मानने को तैयार होंगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है कि अब समय जो है ना, अब आपके हाथों में आने, आते हुए दिख रहा है, लेकिन अवेयर रहना, बहुत जल्दी ट्रस्ट नहीं कर लेना, क्योंकि ये नाइट ऑफ सोर्ड की एनर्जी में है, बहुत ही, अ, अ, इम्पल्सिव एनर्जी में रहेंगे, इम्पेशेंट एनर्जी में रहेंगे, कंफ्यूज एनर्जी में रहेंगे, क्योंकि अभी भी इनके पास ऑप्शन है, अभी भी ऑप्शन के रूप में ही आपको ट्रीट करेंगे। हालांकि इनको गिल्ट है, इनको गिल्ट है, लेकिन कहीं ना कहीं अब भी ये पूर्ण विश्वास के लायक नहीं मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो पूर्ण विश्वास को बनाने के लिए पहले इनकी अग्नि परीक्षा लेनी जरूरी है, इनकी हर बात की जांच कर लेना जरूरी है, ताकि दोबारा से वो गलती ना हो जो अभी हो चुकी है आपसे, ठीक है। बाकी लवर्स के कार्ड से बॉन्डिंग अच्छा बन सकता दिख सकता है, प्रपोजल मिल सकता है, स्ट्रॉन्ग एनर्जी बन रही है आपके पर्सन को लेकर के। अगर सिंगल है तो कहीं ना कहीं आपके लिए कोई रिश्ता आ सकता है या कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिल सकता है जिससे आपके आने वाले समय, समय में आपका नियर फ्यूचर वो बन सकता है, जिस जो आपको आने वाले समय में केयरिंग करेगा, पैम्परिंग करेगा और आपके साथ में एक बॉन्डिंग बना के चलेगा, ठीक है। चलिए अब आपके लिए हम एंजल मैसेज देख लेते हैं। एंजल ऑरेकल मैसेज आपको क्या कह रहे हैं, मैं बहुत जल्दी जल्दी बोल रही हूँ क्योंकि मुझ-, मेरी यहाँ पे बैटरी ख़त्म हो गई है मोबाइल की, तो मुझे लग रहा है कि रीडिंग ख़त्म होने से पहले मैं रीडिंग को क्लोज कर लूँ, बैटरी ख़त्म ना हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बोल रही हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ बुरा मत मानिएगा कि मैं आपकी रीडिंग में इतना जल्दी जल्दी क्यों बोल रही हूँ। चलिए जानते हैं आपको एंजल्स आपकी लव एनर्जीज के बारे में क्या गाइड करना चाहती हैं। एंजल्स आपको लव एनर्जीज को लेकर के क्या गाइड करना चाहती हैं। तो पहला है pay attention to the red flags, मैंने यही बोला आपको, the signs are causing you, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मैंने यही आपसे बोला है कि अवेयर रहिएगा, बहुत जल्दी माफ़ी मत दे दीजिएगा। सेकंड कार्ड है आपका पैशन, आपका पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट दिख रहा है। Allow your heart and soul to sing with you. तो कोई भी रिलेशनशिप में बढ़ने से पहले बस इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, और ख़ास करके पैशनेटिक एनर्जी में आने से पहले, इंटीमेसी से पहले ज़रूर इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा कि इनके ऊपर अभी आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं और कहीं ना कहीं अभी थोड़ा सा टाइम बाकी है। बॉटम में कार्ड है आपका दिस कुड बी वन, तो ये आपके अपने हो सकते हैं जिनसे आप पहले मिल चुके हो, लेकिन अभी थोड़ा सा ट्रस्ट बनाना बाकी है, थोड़ी सी परीक्षाएं बाकी हैं, ठीक है। मैं अगेन कहूँगी पहले पूरी तरीके से जांच परख लीजिएगा, फिर ही आने वाले समय में रिलेशनशिप में आगे बढ़िएगा।
ठीक है, क्योंकि जो दोबारा आया है, जो एक बार गलत कर सकता है वो दोबारा भी गलत कर सकता है। यहाँ पे चांसेस दिख रहे हैं क्योंकि फाइव ऑफ, सेवन ऑफ सोर्ड है, फाइव ऑफ सोर्ड है, दोबारा से भी फाइव ऑफ सोर्ड है and knight of sword, impulsive energy, confuse energy और यहाँ पे भी कंफ्यूजन। तो जो ये इन्होंने किया है ये दोबारा भी कर सकते हैं। तो पूरा ट्रस्ट बनाने के लिए अपनी मुट्ठी में इनको करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यस, ये थी मेरी आपके लिए रीडिंग। रीडिंग आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मैं मिलूंगी आपको आपकी अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।